नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे खास प्री इलेक्शन बुलिटिन देईस में प्रदेश, चौबीस में देश और अब खास मलाका सेगमेंट में बातचीत करने के लिए इस वक्त हमारे साथ में मौझूद है चतीजगर की सियासत के बेहद एहम किरदार चतीजगर बीजेपी के साप्रवारी नितिन नवीन जी नितिन जी बहुत-बहुत स्वागत है आपकर अपने हाली में जो एक बयान दिया है वो बयान बड़ा इस वक्त सुर्खियां बटोर रहा है चतीजगरी आवाद और भारतिता आवाद को लेकर जो आपने बात कही है काफी विरोध हो रहा है कॉंगरेस भी विरोध कर रही है और आम जंता भी कहीं ने कहीं उस विरोध में शामिल है तो यह जो चीज़ें है इसको चतीजगर के अपमान से जोड़कर भी देखा जा रहा है इस पर क्या प्रतिक्रिया आपकी क्या कहना चाहें भावना है उत भावना के साथ भुपेश सरकार खेल रही है मैंने यह कहा कि महतारी की बात कर रहे हैं मुर्ति लगारी के बात अच्छा है लेकिन चतीजगर की माता बहनों का क्या होगा जो आज लगतार मातां बहनों का उत पीरन हो रहा है सराब बंदी के आपने बड़े- यहां की महिलाओं का कूपोशन का इससी थी क्या हिसती है आज लगतार छे हजार से अधिक घटनाय महिलाओं पर पिछले साह 3-4 सालों में हुई है जो कि यहां पर F.I.R. इनके सरकार में F.I.R. का है वो रिपोर्ट किसका है आप ही किस सरकार का है तो आप महतारी के नाम प 36 वादों से जो सरकार आई थी अज 36 वादे पूरे करने पर कोई जवाब नहीं देती लिए नहां इस पर जरूर बोली कि हम सेंटिमेंट से कर रहे हैं अच्छा आपने जो एक लाइन कही है कि 36 गड़ियावाद की बात करते हैं हम भारतियता वाद की बात करते हैं इसको कैस भारतियता है राष्टवाद की कलपना हम उस प्रकार से नहीं करते हैं कि जम्मू कश्मीर को अलग कर देंगे और भायत से उसका केवल पैसा जाएगा हम वो बात करते हैं कि जो जोडने की यात्रा कर रहे हैं हम जोडने का काम करते हैं गोवा भी और हैदराबाद भी भूक के कान बढ़ पाया तो हम किवल बात नहीं करते हम क्काम करके दिखाते हैं जिस चतीज़कर की कलपना को साकार किया जब चाथन की बात थी तो कॉंग्रेस विरोध भी लुद थी do प्रतिमा स्थापना को लेकर भी आपने कहा कि प्रतिमा लगाने से क्या होगा और इसको भी लेकर कॉंग्रेस से कह रही है कि यह जो बयान दिया है इसको लेकर आपको माफी मागनी चाहिए हमने यह कहा कि महतारी जी का प्रतिमा लगाने से सम्मान केवल नहीं होगा उनके साथ जो 36 गर महतारी के सामारी 36 की माता बहने है उनका जो आप अपमान करें उसकी भी चिंता आपको करनी है पर क्या करना है तो आप उन बातों का जवाब देने के बजाए 36 की बात करके है उसको भुनाने की बात कर रहे हैं हम तो 36 महतारी की बात की कलपना को किसी ने सकार किया कोई भूपेज बगेलने सकार किया कि सोनिया गानी ने किया अटल भी है इवाज पे ने किया तो इन बातो को हम लोग भी जानते हैं जनता भी जानती है आपके उकसाने से आपके बोलने से कुछ नहीं होगा मुखमंत्री को तो जवाब देना चाहिए विकास के मुद्धों पर 36 मुद्धों की बात हम करते हैं उसको कोई जवाब नहीं आता है और इस बात को डाइवर्ट करने के लिए आपका पास सब्द है समय है लेकिन 36 गर के लोग जानते हैं जब हम ट्राइबल की बात करते हैं तो हम देश के राश्पती बनाते हैं उसमें आप भी रोध करते हैं उसमें क्यों नहीं 36 के सेंटिमेंट की बात आई थी 36 गर ट्राइबल स्टेट है आप भी कहते हैं ते ताली चौली जन जाती हो गाइवाद है क्या नितिन नभीन जी के नजर में या बीजेपी के नजर में है क्या मैं तो इस पर्ष्ट कर रहा हूं हर राजी की अपनी निता है जो हमारे वरिश लोग है चाहिए अजय चंदाकर हो बजमोहन हो यह जी हो या जो इतनी भी हमारे नितागन है डॉक्टर साहब है क्या यह 36 गरिया नहीं है क्या अच्छा नितिन जमीं जी आपको लगता नहीं कि यह जो बयान आपने दिया है चुनाओं में चुकि गड़े ऑलम्पिक का आउजन कर रहे हैं तो कहीं ने कहीं बीजेपी के लिए एक 36 गरिया वाद जो उनकी तरफ से उसका काट निकालना वैसे भी मुश्किल था ऐसे में क्या आपको नहीं लगता कि यह जो बयान है इससे बीजेपी बैक फुट पर आसकती है क्या बयान है मैं अभी तक आपके बात को नहीं समझ पा रहा हूँ आप मेरे बयान को चला यह कि 36 गर महतारी का जो अपमान का विशे कहां हमने अपमान किया हम तो उसको पुझनिय कर रहे हैं लेकिन हम कर रहे कि 36 की माता बनों का क्या होगा इस सवाल को उठाने पर क्यों को पीड़ा हो रही है मैं आप इसको बना रहे है कि विशे है उनका साथ जोड रहे है 36 कर मतारी उनकी है क्या वöyle हमारी भी है 36 के जो चार करूर की आबादी है उसते सबकी हैं उससे कोई सवाल कैसे उठा सकता है वो सबाल हमने जब वो सब्र Pack का परयोक किया ही नहीं किन सब सब्दो से अपमान हुआ है वो तो बताना पढ़ेगा ना भुपेश जी को कि मेरे किन सब्दो से अपमान हुआ है और जब नहीं हुआ है तो फिर ये सपमान का विशे उठाने वाले आप कॉंग्रेस ये कह रही है और खुद मुक्यमंदरी कह रहे हैं कि बीजेपी को 36 गड़िया वाद में यकीन नहीं है जार्खन के सब्सक्रीणा हो कि आज उसी कॉंग्रेस और लालु जी साथ में झार्खन के सब्सक्राइब उन्हां उनлав Restaurant में कि जो विशेथ है उनकी जो भावनाय आती उसके अनोप हमने काम किया है तो इसके वाहक वो कैसे बन सकते हैं इसके वाहक तो हम है और इस बात को भुनाने के लिए क्या इसको एक चुनौती की रूप में देखते हैं या इसके लिए कोई रोड मैप मैं उनसे दो सवाल पूछता हूँ उनके पार्टी के आका जो मेरे भातियंता पार्टी के दबाओ के कान राश्टी अध्याज बने उन्होंने कहा कि हम सनातनी धर्म को समाप्त करेंगे अगर भाजपा बढ़ेगी तो सनातन धर्म समाप्त होगा इस पे उनका क्या बयान है सनातनी परंपरा तो पूरे देश में आज हर राज्जी में छेतर के साथ जूरी हुई है क्या अपने राश्टी अध्याज बयान के से साथ वो सहमत हैं कि नहीं सहमत हैं अगर सहमत हैं तो खुद भी समझ में आ जाएगा और नहीं समद हैं तो उनके विरोध में उनको इस्टेटमेंट देना चाएए दूसरी बात उनके पिता जी जो राम को नहीं रावन को पूजा करने की बात कर रहे हैं और राम के कल्पना को इस देश से हटा रहे हैं राम सितू की कल्पना को Ha Livy तो इसका मतलब कि वो लोग दोनों ही बातों पर एक उनके पिता जी का बयान उस पर वो क्या बोलते हैं और एक उनके राच्टी अद्यच जो उनके आका हैं उनके बयान दोनों ही बयान तो कॉंगरिस के अलग हैं और आज भुपेज जी यहां पर राजनीती रोटी दूसरे स सीख लेंगे देश में कुछ चलेगा राज में कुछ चलेगा दोनों जगा एक साथ चलेगा हमारा छेतर भी है तो हमारा 56 ग तो हमारा हमारा प्रांत है हम लोग नह Stück लिए काम किया है आपने काम नहीं कि आप खाली राजिती रोटी सेकने आए हैं और सबसे बड़ी बात है मुँ में राम अमन में रावन नहीं चलेगा भूपेश बगिल तो जी अभी हाली में भूपेश बगिल सम्मान के साथ आप खाली जोर कर भावना से खेलेंगे तो नहीं चलेगा कालपनिक है इसी पर तो सवाल उठाया था तो दिल्ली में राम का देफिनेशन दूसरा होगा 36 गर रायपुर में राम का देफिनेशन दूसरा होगा राम का देफिनेशन एक ही होगा मर्यादा पुरश्वत्म राम है तो वो देश और दुनिया के लिए एक है पिता जी की बोली दुसरी हो गया बेटा का बोली दुसरा होगा ये नहीं चलेगा और ये 36 गड़ के जनता देख रही है कि ये वेक्ति छद में यूद कर रहा है चेहरे पर कुछ और नकाब लगाए हुए है और अंदर खाने मन में क अवाम चीजों को लेकर कर नहीं पाए इसलिए अब हमारी सरकार काम कर रही है और बीजेपी जो है उस 36 गड़ी आवाद को या इसको नकारने की कोशिश करें आप पूरी तरह से 36 गड़ी आवाद की बात कर रहे है 15 साल हमको मौका मिला हमने सरक कॉलेज पूल पूल या ची चल रहा है 36 के लोग चल रहे है को दूसरे राजी के लोग आकर नहीं चलते हैं उनकी चिनता 8 अपको नहीं यहां कि बच्चे अगर पढ़ेंगे अच्छे स्कूल और कॉलेज में अच्छे स्थापना करेंगे तो कहां कि बच्चे बच्च्चों का उТ्थान होगा आप जि इस पर्ष टूप से जनता देख रही है कि आपने कोई ऐसी प्लानिंग नहीं किया है जिसे 36 जर के भविस का उत्थान हो और 36 जर के सेंटिमेंट की बात है तो हम कहां उससे अलग हैं वो इस बात को अलग-अलग कर सकते हैं हमने तो इस सपना को सकार किया है मैं तो दो बार च से हमने हर समाझ को जन जाती हुगा तो समान दिया हम तो पूछने हैं कि जब राष्रपती ट्राइबल स्टेट है जब ट्राइबल को हम राष्षपती बढ़ाने जा रहे थे उस दिन आपने क्या किया वो दिन भी तो आप उसके विरोध में ख़रे थे पर दूसरी बात कौन सा खेल है यहां 36 दुरबाद तूट नहीं रहा है अच्छा 2023 के जो रणीती है या जो उसका रोड मैप है उसके संदर में अगर आपसे बात करें तो जो अंतर है 31 सीट और 14 सीट के बीच का इस अंतर को पार्टने की क्या रोड मैप है किस रणीती से चल रहे हैं बड़े बदलाओ कांगरिस भारती जंता पार्टने अपने संगठन में किये हैं इस बदलाओ से क्या वाकर में फायदा मिलेगा लेकि हमारे यहां 3 साल के अंदर संगठन में बड़े बदलाओ होते रहे हमारे यहां कोई एक परिवार को ही मौका मिलता रहे और एक विक्ति हीं पूरी पार्टी चला ऐसा होता नहीं है हमारे यहां हमेशा 3 साल के अंदर बदलाओ होते हैं 3 साल के अंदर संगठन में इस तर तर के बदलाओ होते हैं उसी करम में यह च कहा जाता है जिसमें इस प्रकार के परिवर्तन अनुभाव का मिस्रन हो और युवा का जोश हो वही स्वस संगठन कलाता है और हम लोगों ने सपस्ट रूप से अभी तीन साल हमारे संगठन के पूरे हुए उसी क्रम राजी में परिवर्तन हुए हैं और बहुत अच्छी बा मुख्यमंत्री के चहरे को लेकर सवाल अक्सर खड़े होते हैं क्या कोई चहरा साथ लेकर चल रहे हैं समय आएगा तो सभी चीजे आगे की जाएंगी मुपेस जब बने थे मुख्यमंत्री उसके पहले कौन-कौन चेहरे थे हैं टिये सिंग्दे एक सिथान पर टिये सिंग सभाइच करने का प्रयास करते हैं भारतिय अंता पार्टी सही समय पर निर्नर लेगी और इस पर्ष्ट रूप से हम अपनी विचाधारा अपनी सिधान तो अपनी नियत जो हमारी है उस पूरे विशे को लेकर जनता के बीच में जाएंगे कायकरता हमारे लगतार संघर्स क कर रहे हैं अभी युवाओं का विशे को हम लोगों ने बड़े अंदोलन का सुरूप दिया आज 36 गर के सवाल पर रोजगार के सवाल पर रोजगारी भत्ता के सवाल पर कहां ये सरकार जवाब देते हूं नजरा रही है ट्राइबल्स के मामले पर जिस प्रकार से आरक्ष चेहरे पर ही चोनाल लड़ा जाएगा यहां पर कोई चेहरा नहीं है कॉंग्रेस से मैं तो पूछ रहा हूं कि 2018 में उनके पास कौन चेहरे थे उसने चेहरे लाए थे क्या उनके नेता सब थे सब लोग मुद्दे आज भी हमारे पास हमारे जब समायाएगा हम भी तैक करें और बड़ा सपश्ट रही है भुपेश जी आपको समय आने पर सब चीज का जवाब मिलेगा 36 गर की जनता के साथ जो आपने विश्वास गात किया है 36 वादों के साथ जो आपने वादा खिलाफी किया है वो सब का जवाब आपको देना होगा जनता तो हिसाब लेगी और जी दे सवाल करेगे तो और आखिर में ये कि क्या टार्गेट लेकर चल रहे हैं जाहिए तो पर एक तो चुकी एक बड़ा चुनौती सामने है जिसका मैंने जिक्र भी किया क्या टार्गेट लेकर चल रही है भरती जनता पार्टी 2023 के लिए देखिए पूरी तर से जहां भ सराव माफिया जिस प्रकार से चल रहा और जिस प्रकार से 36 गर का क्या 15 साल में रहा हम लोग सबसे बड़ा प्रदेश जहां पीडियस की चर्चा होती थी आज क्याची की चर्चा हो रही है कभी वो अधिकारी पकड़ा रहा है कभी वो अधिकारी पकड़ा रहा है कभी वो सारे मुद्दे जो जनता के बीच में जाएंगे तो 36 गर में कॉंग्रेस की जो इस बार चोट पहुंचेगी लेकिन मैं जनता के अगर बात करें सडकों पर भारती जनता पार्टी उस तरह से नजर नहीं आ रही अभी इसके संदर में क्या कहेंगे चुकि मुद्दे आप बता करता जुटे और लोगों ने सरकों पर संघर्स किया लाठियां खाई मुखमंत्री जवाब नहीं दे पाया मुखमंत्री पीछे की दरवाजे से निकल गया हमने कहानी संघर्स किया आज धान के मुद्दे पर लगातार भातियंता पाटी हर विशेक उठारी आप सोचिए ज पैसा कहां से आ रहा है भुबेश के तीजोरी से आ रहा है एक केंद सरकार पैसा दे रही है पिछले एक दो तीन सालों में हम लोगों मैट्रिक धान किसानों के खड़ी दे क्यों हम तो 36 दर की चिंता कर रहे हैं भुबेश इसके भुनाने का प्रयास कर रहे हैं कितना तो र पैसा नहीं देने जिसे कांद दूसरा किस नहीं मिल रहा है क्या इस सिती पैदा किये हुए यह 36 दर के अपने वित मंत्री को अपने वित मंत्री से पूछें वित मंत्रियों की जो कमीटी होती है उस कमीटी ने तै किया था कि 5 साल तक सभी राज्यों को जेश्टी का पैसा मिलेगा पांच साल बाद राज्य अपने सोर से आगे बढ़ेंगे तो यह सो बिहार में भी लागू है यह उत्तर प्रदेश में भी लागू है यह 36 दर में भी लागू है और जेश्टी के पैसा क अपना महल बना रहे हैं आपके नगभी कासमंत्री जबरन कब्जा करते हैं पब्लिक का जमीन और उस पर अपना मकान बना रहे हैं लेकिन गरीब का सियाना नहीं बनने रहे हैं अच्छा पिछले विधान सबस्वा चुनाव में 2018 में जो जन्गोशना पत्र था कॉंग्रेस का उसमें किसानों की कर्ज माफी और साथी धान खरीदी का जो ये मद्दा था कि 3500 रुपे प्रतिक उन्टल में धान खरीदेंगे कहीं ने कहीं से मास्टर स्ट्रोक माना गया एक बड़ा कारण था कॉंग्रेस सत्ता में आई कि इस बार आप लोग इस तरह की क्योई बात करें और धान खरीदी गए और आपकी सरकार आती है और आपके संदर में क्या आपके तरफ से किसानों को कुछ वाला करना गहिए दान खरीदेंगे विशेपे बहुत इस्पश्ट है कि आज जो धान खरीद रहे हैं हम ने तुस उसका अवंटन बढ़ाया ना 24 लाक दो सल पहले था उसके पहले और भी कम रहा होगा और आज हम 61 लाक में ट्रिक टन करीदें कहां का अनाज खरीद रहे हैं 36 गर के किसानों का ना और 36 गर के किसानों को इसका रासी कहां से आ रहा है भुबेश के तिजोरी से नहीं आ रहा है ये किंद की योजना से आ रहा है ये बात उनको भी मालूम है और आज निश्रित रुपते हमको चिंता थी कि 36 गर के किसान का एक एक धान हम क्राय कर ले चाकि 36 गर के किसान को कोई समस्या नहीं हो हमको 36 गर के लोगों ने समर्तन दिया है लोगसभा में एक 11 में से 9 सीटे हमको दिये है तो निश्रित रुपते हमारी जो जवाब देई है जो हमारा फर्ज है हम 36 गर की इसको राशी है उसको दे रही है राजई गानदी नयाय उज्णा के नाम पे MSP के ओपर की जो राशी है उसको Congress दे रही है Congress ये भी कहती है कि जब रहमन सिंग के सरकार थी तब तो बोनस की बात हुई थी लेकिन बोनस मिले नहीं और वो नाराज़गी कहीं ने कहीं किसानों की भीतर थी बहुत इस पॉष्ट है कि आज क्या कर रहे है रखबा के साथ खेतों के पटवन को जो हम लोग पटवन बोलते हैं यहां पर भी हम लोग रखबा बोलते हैं उसके साथ कौन सा खेल खेल रहे है मिलिंग के हिसाब से कौन सा खेल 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 रहे है किसानों के साथ किवल एक MSP का खेल खेल रहे है और निश्वित उपसे समय आएगा तो इसका भी जवाब दिया जाएगा अभी तो निश्वित उपसे आज हमने किशानों के जो धान है एक रत जितना धान किशान यहां उपजा रहे हैं यहां के किशान को मिल रहा है इसलिए यहां के किशान को भी पता है कि आज नरिन्द मुदी है तो निश्वित उपसे उनके किशानों का पूरा जो मुल है वो मिल रहा है कितने सीटों का टारगेट लेकर चल रहे हैं देखिए चुनाव चुनाव होता है मेरा स्पष्ट मानना है कॉंगरेस के खिलाब जिस परकार से उनके विधायकों की एंटी इंके मिल्सी है एक एक विधायक और मंत्री जिस परकार से पैसे की बटोडने में लगा हुआ है और सरकार के जो माफिया तंत्र अपने आप में है वो निश्य तुप से कॉंगरेस के सफाया की और संकेत कर रही है और हम तो ये पूरा प्रयास करेंगे कि इस बाग कॉंगरेस का यहां से सफाया हो नितिन नवीन जी बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए इस खास मुलाकात में फिलाल इतना ही अगली बार फिर मुलाकात होगी राजनीती के एक और दुरंदर के साथ नमस्कार